सीएम शिवराज सिंह चौहान रात्रि विश्राम Khandwa में ही किया। इस दौरान सीएम ने प्रधानमंत्री आवास योजना के लाभार्थी श्री राम कांडे के घर भोजन भी किया। सीधा रुख करेंगे सीएम शिवराज का, जिनके घर उन्होंने भोजन किया है। ज्यादा जानकारी के साथ मेरे सहयोगी राकेश चतुर्वेदी जुड़ गए हैं। राकेश चतुर्वेदी, ये बताइए कि जिनके घर उन्होंने विश्राम किया है, आखिर विश्राम करने की वजह क्या है और उन्होंने विश्राम किया है तो उन्होंने नाश्ते में, भोजन में क्या-क्या किया, उनका किस तरह से खातिरदारी की गई है?
देखिए बिल्कुल ये जो आप तस्वीर देख पा रहे हैं, दरअसल अब सीएम की गुड मॉर्निंग हो चुकी है। News 24 Madhya Pradesh Chhattisgarh से सीएम ने गुड मॉर्निंग कहा है। उन्होंने ये भी कहा है Khandwa अद्भुत है। जब सीएम से पूछा गया कि Khandwa में रात्रि विश्राम आपने की है और सुबह कैसी है, तो उन्होंने कहा कि अद्भुत है। फिलहाल आप देख पा रहे हैं सीएम की जो दिनचर्या है आ, वो आ, चाय के बाद योग से शुरू होती है और हम देख पा रहे हैं कि जो सीएम योग करेंगे यहाँ पर, आप वो बालकनी में देख पा रहे हैं, वहाँ पर योग के लिए जो कालीन है वो बिछ गया है, आसन लग चुकी है। अब सीएम योग करेंगे। दरअसल बात करें, सीएम मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान चुनावी दौरे पर हैं और कल एक परिवार में उन्होंने भोजन किया। भोजन करने के बाद आप ये जो मकान देख रहे हैं, ये जो घर देख रहे हैं, ये गंगराड़े परिवार है Khandwa के और यहाँ पर सीएम ने रात्रि विश्राम किया है। सीएम की देखिए जो उनकी सहजता और सरलता है वो एक आम व्यक्ति की तरह है। हमने जब गंगराड़े परिवार से पूछा कि सीएम ने भोजन के बाद रात में क्या लिया, तो बहुत सारे चूँकि प्रदेश के मुखिया हैं, बहुत सारे आइटम्स बनाए थे, लेकिन सीएम ने जो डिमांड की वो की हल्दी वाले दूध की और रात में सीएम ने एक गिलास हल्दी का दूध पिया। आ, कुछ जैसे ही सुबह हुई बालकनी में आए, लोगों से उन्होंने मुलाकात की। News 24 Madhya Pradesh Chhattisgarh को सीएम ने गुड मॉर्निंग कहा। सीएम ने ये भी कहा Khandwa अद्भुत है। और अब जो उनकी दिनचर्या है योग से शुरू होती है और देखिए हम देख पा रहे हैं कि जो तैयारी है वो योग के लिए आसन लग गया है। कुछ देर बाद सीएम यहाँ पर योग करेंगे और इसके साथ ही देखिए Khandwa में मध्य प्रदेश के मुखिया हैं, एक घर में है, एक परिवार में हैं और उनकी एक झलक पाने के लिए हम देख पा रहे हैं। देखिए तमाम लोग जो इस घर में नीचे मौजूद हैं, घर के बाहर मौजूद हैं, जिसकी जहां से नज़र सीएम तक आ पा रही है वहां पर खड़ा होकर टकटकी लगाए देख रहा है। इससे पहले इसी बालकनी में सीएम आए थे और सीएम ने सबसे गुड मॉर्निंग कहा था और अब जो है सीएम योग जो है कुछ देर में यहाँ पर शुरू करेंगे। लेकिन देखिए हम नीचे बात करें तो Khandwa के लोग हैं जिनको सूचना पहुंच रही है वो यहाँ पर आ रहे हैं, वो सीएम से मुलाकात करना चाह रहे हैं। हालांकि जो सुरक्षा कारणों से उनको वहाँ तक जाने की इजाज़त नहीं है, वहाँ तक उनको जाने की परमिशन नहीं है। लेकिन फिर भी सबको उम्मीद है कि जिस तरह से शिवराज सिंह चौहान का नेचर है, सीएम का नेचर है कि जब वो लोगों से मिलते हैं तो मुस्कुरा देते हैं, उनको हाय हेलो बोल देते हैं, गुड मॉर्निंग उनको बोल देते हैं। तो ये जो आप तमाम लोग देख पा रहे हैं, देखिए कई इसमें बच्चियां भी हैं, वो स्कूल ड्रेस में हैं, जाहिर तौर पर है स्कूल जाने की तैयारी चल रही होगी उन बच्चियों को कि स्कूल के लिए निकल रहे हैं, लेकिन सीएम की वो झलक देखना चाहते हैं, सीएम से हाय हेलो करना चाहते हैं और सीएम भी बड़ी ही सरलता से, सहजता से हाय हेलो कर देते हैं। तो रुक गए हैं, देखिए आप ये सीधे तौर पर तस्वीर देख पा रहे हैं। और ये जो नज़ारा है, ये जो दृश्य है, ये बहुत ही कम इस तरह का देखने को मिलता है कि एक आम घर में जो है मध्य प्रदेश के मुखिया हों और मध्य प्रदेश के मुखिया को पास से देखने का मौका मिल जाए, ये जाहिर तौर पर है, हर व्यक्ति के लिए बड़ी बात होती है। तो हम देख पा रहे हैं कि यहाँ पर जो तमाम लोग हैं, इलाके के लोग हैं, वो यहाँ पर रुके हुए हैं, जिसमें स्कूल की बच्चियाँ भी शामिल हैं, वो यहाँ पर रुकी हुई हैं। और आज हम सीएम के शेड्यूल की बात करें तो कुछ देर बाद यहाँ पर सीएम योग करेंगे। योग के बाद तैयार होने के बाद दादाजी धूनी वाले मंदिर है, वहाँ पर दर्शन के लिए जाएंगे। उसके बाद जो है चुनावी शोर शुरू होगा, चुनावी जो है दौरा शुरू होगा। लेकिन ये जो आप अलग हटके तस्वीर देख पा रहे हैं, ये जो तस्वीर है आम दिनों में देखने को नहीं मिलती। देखिए हम आ, हम बात करें सीएम चुनावी दौरे पर हैं, इससे पहले जो हमने देखा था, जो हमने सीएम से चर्चा भी की थी, वो बुरहानपुर में रुके थे दलित परिवार के घर। आ, एक ऐसा जो पीएम आवास योजना के तहत जिसकी जिसका घर बना था, उस दलित परिवार के घर सीएम ने रात्रि विश्राम किया था। और आज देखें कि आज जहां पर सीएम ने रात्रि विश्राम किया है, ये बीजेपी के ही पदाधिकारी हैं।
जी जी राकेश जी, ये बताइए कि जैसे शिवराज सिंह चौहान मुख्यमंत्री हैं, उन्होंने रात को विश्राम किया है, तो आज क्या पूरा दिन जैसे Khandwa में उपचुनाव होने वाले हैं, तो उसको लेकर क्या आज वो जनता से बात करेंगे? क्या जमीनी मुद्दे हैं जिसको लेकर जनता परेशान है, क्या उस पर चर्चा कर सकते हैं?
देखिए जाहिर तौर पर हम जो नज़ारा देख पा रहे हैं, इसमें सीधे तौर पर जो लोग यहाँ पर मौजूद हैं वो वन टू वन चर्चा कर सकते हैं, सीएम उनकी सुनवाई कर सकते हैं, किसी की डिमांड है, किसी को परेशानी है तो वो सुनवाई करेंगे। लेकिन जो मैं बेसिकली जो सीएम का शेड्यूल है वो चुनावी दौरा है। और चाहे Khandwa की बात करें फिर अन्य तीन विधानसभाओं की बात करें, सीएम लगातार चुनावी दौरे पर हैं और मुख्य रूप से जो उनका दौरा है वो चुनावी है। चुनाव के दौरान हालांकि किसी तरह की कोई नई घोषणा नहीं होती, आचार संहिता का मामला है, लेकिन हाँ जो सीएम होने के नाते जो लोगों की बेसिक नीड है, लोगों की जो बेसिक समस्याएं जाहिर तौर पर है सीएम उनकी सुनवाई जरूर करेंगे, लेकिन जो हम कहें तो ये दौरा जरूर चुनावी है, लेकिन जो चुनावी दौरे के दौरान अलग जो तस्वीर हम देख पा रहे हैं, ये तस्वीर जो है चुनावी दौरे से सीएम को जुदा कर देती है, उनको अलग कर देती है।
जी
सीएम जिसके लिए जानते जाने जाते हैं कि सहज हैं, सरल हैं, तो वो जो चुनावी दौरे के बीच जो तस्वीर निकल कर सामने आ रही है वो दिख रहा है, जैसा कहा जाता है वहाँ पर यहाँ पर दिखाई दे रहा है। और देखिए हम बात करें ठीक मकान के बाहर की बात करें तो देखिए लोगों का आने का सिलसिला शुरू हो गया।
जी।
दरअसल हम Khandwa के लोगों को बताएं, हम हमारे तमाम दर्शकों को बताएं, जैसे ही सीएम की शुरुआत हुई थी, गुड मॉर्निंग हुई थी, तो जाहिर तौर पर है News24 Madhya Pradesh Chhattisgarh जो लाखों दर्शक देख रहे हैं, Khandwa के लोग भी देख रहे हैं और उन्होंने देखा है कि सीएम यहाँ पर हैं, तो जो लोगों को सूचना मिल रही है लोग यहाँ पर आ रहे हैं।
जी।
और देखिए उस परिवार की ओर से बात करें, जिस परिवार में सीएम ठहरे हुए हैं, वहाँ पर जो लोग आ रहे हैं उनकी आवभगत हम देख पा रहे हैं। देखिए उनको पानी पिलाया जा रहा है, चाय की व्यवस्था उनको भी कराई जा रही है। तो जो आ, आ, हम बात करें तो लोग, ऐसा नहीं कि यहाँ पर लोग नहीं आ सकते, आ सकते हैं, लेकिन सुरक्षा कारणों से उनकी एक सीमा है कि उसके बाहर अंदर नहीं आ सकते, प्रवेश नहीं कर सकते, लेकिन हाँ उनको इतना भरोसा जरूर है।
जी राकेश जी, ये बताइए, जिस घर में उन्होंने विश्राम किया है उस घर के पास हम भीड़ देख सकते हैं, लोग बालकनी में खड़े हैं, सड़कों पर खड़े हैं, क्या सीएम शिवराज सिंह चौहान उनसे संवाद कर सकते हैं?
देखिए बिल्कुल, अभी हम बात कर रहे हैं जिस तरह से हमने जो सीएम से गुड मॉर्निंग किया था, इसी जगह से किया था, इसी स्थान से किया था। और देखिए लोग जुटते जा रहे हैं, आसपास के जो घर हैं वहाँ भी लोग जुटते जा रहे हैं। भैया आपका क्या नाम है?
अमित खनूजा।
अमित खनूजा, कहाँ रहते हैं आप?
यहीं रहते हैं।
यहीं रहते हैं। सामने तो मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान हैं, हैं?
जी जी, उन्हीं का इंतज़ार है।
उन्हीं का इंतजार है। क्या करने वाले हैं? बातचीत करेंगे?
मिलेंगे तो बिल्कुल करेंगे, बिल्कुल करेंगे।
करेंगे ना? देखिए अभी हम भी नीचे मौजूद थे तो सीएम ने हमसे गुड मॉर्निंग बोला, बोला कि Khandwa अद्भुत है।
राकेश जी, जिनसे आप बात कर रहे हैं जरा उनसे पूछिए कि अगर वो सीएम शिवराज सिंह चौहान से मिलेंगे तो किन मुद्दों पे बात कर सकते हैं, क्या वो चर्चा करेंगे सीएम शिवराज सिंह चौहान से, क्योंकि वो उनसे पहली बार मिलने वाले हैं, तो क्या मुद्दे रह सकते हैं उनसे बात करने के लिए?
जी गुड मॉर्निंग उन्होंने सभी से किया, इस मामले में बहुत हम्बल है वो, और अब वो मिलेंगे पर्सनली तो उनको माला पहनाएंगे।
देखिए पहले मैं तस्वीर दिखाना चाहूँगा जो सीएम की हम जिस दिनचर्या की बात कर रहे थे कि सीएम आ, आ, जब चाय के बाद योग करते हैं, और आप ये देखिए सीधे तस्वीर देख पा रहे हैं, Madhya Pradesh के मुखिया, Madhya Pradesh के सीएम शिवराज सिंह चौहान अभी आ, योग करते हुए, और ये जो योग है सीएम का, ये उनका रूटीन है। ये जब सीएम हाउस में होते हैं तब भी इसी तरह का योग करते हैं, और आज सीएम हाउस से बाहर बीजेपी कार्यकर्ता के यहाँ पर मौजूद हैं। देखिए वहाँ पर आप देख पा रहे हैं सीएम योग कर रहे हैं। ये जो आ, हम जिस तरह से पहले बता रहे थे, क्योंकि सीएम के शेड्यूल में शामिल है ये जो सीएम योग कर रहे हैं, इसमें कुछ नया नहीं है। हर दिन उनकी ये दिनचर्या है। दिनचर्या की शुरुआत ऐसे ही होती है जब सीएम लोअर टी शर्ट में होते हैं, एक अलग लुक में होते हैं और एकांत में थोड़ा खुला वातावरण है, खुला होना चाहिए। तो उन्होंने जो चॉइस किया, उन्होंने जो स्थान देखा, वो ये स्थान देखा कि बालकनी है और बालकनी में सीएम शिवराज सिंह चौहान योग करते हुए, योग के बाद जो है सीएम स्नान करेंगे और फिर जो शुरुआत करेंगे वो दादाजी धूनी वाले जो मंदिर है वहाँ पर दर्शन करने जाएंगे। लेकिन आप देखिए, अब तस्वीर देखिए, लोग देख रहे हैं उनको, लोग अपने मोबाइल में, अपने वीडियो में, अपने कैमरे में सीएम की इन तस्वीरों को कैद कर रहे हैं। कुछ बच्चे हैं मेरे साथ। आप तो स्कूल जाने वाले थे और सामने कौन दिख गया?
हाँ, स्कूल जाने वाला हूँ। सीएम साहब
सीएम साहब। क्या कर रहे हैं सीएम साहब?
योगा कर रहे हैं।
योगा कर रहे हैं।
हम्म।
आपने कभी देखा है ऐसे सीएम सीएम को?
नहीं, पहली बार देखा है आंखों के सामने।
पहली बार देखा है आपने।
हम्म।
आ, क्या कहेंगे साहब आप?
बहुत बढ़िया है।
हाँ।
आज बहुत ही उन्होंने जो यहाँ आकर और योग करके एक रहकर उन्होंने बहुत ही एक देश में योगा की जो पद्धति अपनाई जा रही है उसके लिए उन्होंने एक बहुत ही महत्वपूर्ण अपना यो महत्वपूर्ण संदेश दिया है कि हमें हर कहीं हम कर रुक के कहीं भी कर सकते हैं। ऐसा नहीं कि हम अपने बंगलों में ही करें। एक अपने कार्यकर्ता के घर के रुक के एक उन्होंने एक बहुत ही अच्छी अपनी छवि प्रदर्शित करी है और एक ऐसे यशस्वी मुख्यमंत्री का इस हमारी कॉलोनी में आकर रहकर और इस तरह का कार्य करना हम लोगों को गौरवान्वित करता है। हम यही चाहते हैं कि हमारा Madhya Pradesh उनके मार्गदर्शन में हमेशा तरक्की करता रहे और आगे बढ़ता रहे, ताकि इस Madhya Pradesh की छवि जो अभी उन्होंने बनाई है वो निरंतर बढ़ती रहे और हम यही आशा करते हैं।
देखिए, प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं, योग के लिए भी समय निकाल लेते हैं। लोग योग नहीं करते हैं कि समय नहीं है, समय का अभाव है, लेकिन यहाँ तो मुख्यमंत्री संदेश दे रहे हैं कि नहीं, समय निकाला जा सकता है योग के लिए। तो
बिल्कुल सही है, हमें भी उसी के मार्गदर्शन करना चाहिए, उनके उनका अनुराई बनना चाहिए कि आज उनको उनने इतने बिजी रहने के बावजूद भी जो रात को 12 बजे तक यहाँ जगह, मैंने देखा खुद ने, मैं उनका पड़ोसी हूँ जहाँ वो रुके हुए हैं।
जी, क्या क्या नाम है आपका?
मैं गोविंद शर्मा। जी जी
जी अच्छा, गोविंद शर्मा जी, आपने क्या देखा सीएम साहब रात में कितने बजे तक जगे थे?
यहाँ कम से 12-1 बजे तक जगते रहे, उनके कार्यकर्ताओं भी मिलते रहे और उन्होंने जो एक उनने जो अपनी एक छवि मृदु मिलनसार व्यक्तित्व का जो उन्होंने अपना परिचय दिया है, उसके लिए हम सब Khandwa अब के पूरा परिवार उनका बहुत हार्दिक अभिनंदन करते हुए और करते हैं।
तो देर रात तक जागे सीएम, है ना, लेकिन अल सुबह उठ गए, है ना।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल, उन्होंने बिल्कुल समय से पहले उठ गए, छः साढ़े छः बजे उठ चुके अपने उन्होंने जो दिनचर्या रहती है उसको कार्य किया उन्होंने।
और अब देखिए समय
इसके बाद उन्होंने चाय आय ना पी और इसके बाद बाकायदा पेपर पढ़ा, न्यूज़पेपर पढ़ी, Khandwa के समाचार सब समाचारों का उन्होंने अनुसरण किया। और इसके बाद जी हाँ, मैं बिल्कुल देख रहा हूँ नज़दीक से, मैं तो पड़ोसी हूँ, कोई कोई रोक टोक होने वाला मैं देख रहा हूँ बिल्कुल कि इतने एक छवि और कोई निस्वार्थ, कोई वो नहीं है उनको, कोई भय नहीं है किसी तरह का, और बिल्कुल उन्होंने स्वच्छ तरह से और बिल्कुल निर्भय होके उन्होंने आज वो कर रहे हैं वो कार्य।
ये ये आप देख रहे हैं, नजदीक से देख रहे हो? कोई रोकने टोकने वाला नहीं आपको?
और ऐसे मुख्यमंत्री का हमें Madhya Pradesh में बहुत ही आवश्यकता है कि वो रहें और इस तरह का कार्य करें। और
साहब आप क्या कहेंगे, आप तो मुख्यमंत्री को देख रहे हैं योग करते हुए, कैसा लग रहा है आपको?
जी सर। नहीं, बहुत अच्छा लग रहा है। वो हमारे सौभाग्य की बात है कि हमारी कॉलोनी में मुख्यमंत्री महोदय पधारे।
हाँ, और मुख्यमंत्री ने तो कहा है कि Khandwa है, अद्भुत है।
Khandwa अद्भुत है और मुख्यमंत्री जी ने बहुत अच्छा संदेश दिया कि सुबह जल्दी प्रातः उठ के योगासन समय निकाल कर किसी प्रकार से योगासन करें और जो हमारे प्रधानमंत्री जी का था योग वाला कार्यक्रम, वो सभी लोगों को इनके अनुसरण करना चाहिए।
हाँ, हम्म, अनुसरण करना चाहिए। आप लोग योग करते हैं क्या?
करते हैं ना, करते हैं, योगा करते हैं, योग करते हैं, सब
जी हाँ, हम लोग करते हैं बाकायदा और सुबह मॉर्निंग में वॉकिंग भी करते हैं और
हाँ,
मॉर्निंग वॉकिंग करते हैं, घूमते हैं, योग करते हैं।
घूम के आते हैं सब। और ये बगीचा आप मेरा देख रहे हैं, ये सब उसी के अनुसरण में ही है कि कम से कम कुछ अपने को वो मिल जाती है।
आप अपनी छत से निहार रहे हैं।
जी जी, और बहुत बढ़िया लग रहा है सर मुझे कि इतना बढ़िया एक हमारे यहाँ यानी Madhya Pradesh के मुख्यमंत्री जी आकर और रहकर इस तरह योगा कर रहे हैं तो बहुत अच्छा संदेश आएगा सर ये कि बहुत अच्छा है बच्चों को सबको हमारे यहाँ ऐसी कल तो पूरी कॉलोनी में इतने एक जन जश्न सा हो गया था।
जी जी राकेश चतुर्वेदी, सीएम शिवराज सिंह चौहान बालकनी में योग कर रहे हैं। एक तरह से वो वहां की जनता को प्रेरित भी कर रहे हैं योगा के लिए। बहुत बहुत शुक्रिया राकेश चतुर्वेदी हमें LIVE तस्वीरें दिखाने के लिए और तमाम जानकारी देने के लिए। तो वहीं मोहन गंगराड़े के घर पे सीएम शिवराज सिंह चौहान रुके हैं, उन्होंने रात्रि में विश्राम किया है। उन्होंने वो Khandwa में थे, उपचुनाव को लेकर वो एक कार्यकर्ता के घर रुके, जिसमें उन्होंने सुबह उठकर समाचार पत्र भी पढ़ा है, योगा भी किया है, वहां के लोगों को प्रेरित भी किया है योग के लिए। लोगों ने देखकर ही योग से प्रेरित हो गए। वहां की जनता बहुत खुश है कि सीएम शिवराज सिंह चौहान वहां रुके, वहां रात्रि विश्राम किया। वहां के लोग में उत्साह दिख रहा है। घर के बाहर, जिस घर के बाहर लोग खड़े हैं, जहां वो रुके हैं घर में, वहां लोगों की जमावड़ा लगा हुआ है, उनसे मिलने के लिए काफी इंतजार कर रहे हैं, लेकिन सुरक्षा बल, सुरक्षा के कारण वो लोगों से नहीं मिल पा रहे। लेकिन ऐसी आशंका जताई जा रही है कि शायद सीएम शिवराज सिंह चौहान उनसे संवाद करें, उनसे बातें करें। लोगों में काफी उत्साह दिखाई दे रहा है उनसे मिलने के लिए।